यह हमारा आज का लेसन है यह है बिगणर लेसन टू तो इसमें हम जो बीट सीखने वाले हैं वो अच्छली एक बीट नहीं है इसमें हम तीन बीट सीखेंगे तो आज का लेसन है वो काफी इंपोर्टेंट होने वाला है आपके लिए और मुझे कई लोग बोल भी रहे थे कि जो beginner lesson one था वो काफी difficult था तो मैं आपको एक secret बताता हूं कि वो actual में मैंने difficult रखा था ताकि अगर अगर आपको वो आ गया तो आपको बागी की lessons काफी easy लगेंगे और अगर वो नहीं आए तो कोई बात नहीं क्योंकि हम यहां से जो सीखना स्टार्ट कर रहे हैं तो यहां से ह सीखने के बात कर देना ठीक है तो अभी मैं आपको एक आपको जो दिख रहे है स्क्रीन पर इसका आप स्क्रीन शॉट ले लो या इसको कई copy में लिख लो जो भी करना कर लो क्योंकि यह बहुत important होने वाला है ठीक है तो हम उसको समझते हैं की बहुत चुलिक है क्या ठीक है तो आप अपने वह लिख लिया हुआ तो अब स्टार्ट करते हैं तो ठीक है तो जैसे आप पढ़ रहे हूंगे उसमें कि count 1 पे वह beat 4 count की है ठीक है तो count 1 पे हमारा kick है, count 2 पे हमारा close high hat है, उसमें मैंने abbreviation भी लिख दिया है नीचे, आप पढ़ सकते हैं, जो C का मतलब है close high hat, count 3 पे हमारा snare है, ठीक है, यह हमारा snare है, और count 4 पे वापस हमारा close high hat है, ठीक है, तो आपको च्या करना है, 1 पे kick, 1, 2, 3, 4, ठीक है, आप महां से आ रहा हूँ, ठीक है, आपको एकदम slow से start करना है, ठीक है, ज़्यदा सलमान खान बनने की जरुबत नहीं है, आप एकदम slow से start कर सकते हैं, और तो यह sound करेगा, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो यह हमारी हो गई, beat number 1 आज की complete, जो हम देखते है, beat number 2, तो यह फिर से एक, इसका आप screenshot ले लो या पर जो भी करना है, कहीं पर लिख लो, okay, so start करते है, so उसमें, यह भी 4 count की beat है, लेकिन इसमें क्या है, बस इसमें यह है कि जो आपका जो close high hat है, आपको continuous play करना है, ठीक है, like 4 counts है, तो आपको 4 counts पे continuous इसको play करना है, so वो होगा, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, और आप देखी रहूंगे कि उसमें count 1 पे kick है, और count 3 पे smear है, आपको यह beat हमारे lesson 1 टाइप की लग रही होगी, लेकिन वो, मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि वो काफी difficult lesson था, अगर आप वो नहीं आए तो कोई बात नहीं, आप यहां से start कर सकते है, तो इसको play करते हैं, so 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, और आप के हैस्थ यह होगा कि आप इसको एक बर play करोगे, दो बर play करोगे, उसका फिर आप speed से play करोगे, लेकिन वो आप से नहीं play हो पाएगा, क्यूंकि आपको पहले slow से start करना पड़ेगा, आप इसी speed पे, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, आप इसी speed पे इसको 20-25 ताइम से इसको play कीजिए, उसके बाद आप धिरे-दिरे आपकी gradually speed up increase करना, तब आप से एकदम perfect बजएगा, ठीक है, तो यह sound करेगा, ओके, so यह आपका complete हो जोगा है beat 2, तो यह हमारी beat number 3 है, ठीक है, यह सबसे important है, आपको यह बहुत अच्छे से practice करना ही है, अगर आपको यह आगई, तो यह समझे लगी कि आप मतलब आने वाली beats आपको बहुत जाज़ा easy लगेगी, बस इसके आप बहुत अच्छे से practice करना, एकदम slow से start करना, ठीक है, तो इसका screenshot लेलो या कही पर लेकलो, ठीक है, तो start करते है, जैसे की, वो भी same ही है, बस इसमें क्या है, कि जो count 1 पे close है, और count 2 पे open, फिर वापस close, count 3 पे और वापस count 4 पे open, ओके, और बाकी जो kick है और snare है, वो वैसे का वैसे ही चलता है हमारा, count 1 पे kick, और count 3 पे snare, ठीक है, तो वो beat बजेगी, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ठीक है, आप अलकी सी speed आप बड़ा सकते हैं, प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, तो वो sound करेगा, और further, अगर आप speed increase करेंगे, तो sound करेगा, okay, so यह जो beat 3 थी, कि आपको बहुत अच्छे से practice करनी है, ताकि आपको जो आने वाली beats हैं, वो काफी easy लगया, ठीक है, so thanks for watching, और अगर यह beat आपको आपको आगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, और subscribe कर दो, और अगर आपको कही पर doubt आ रहा है या कही problem आ रही तो please comment करके मुझे बताओ, आपको कहाँ doubt आ रहा है, ताकि उसे मैं resolve कर पाऊं, ठीक है, so thank you.